हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नेटर और आप देख रहे हो Noob Hackers. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें एंड बगल में जो बेल आइकन है ज़रूर उसको भी क्लिक करें। एंड अगर आप एक स्टिल बिगिनर हो एंड आप लोगों को पता नहीं कि Termux एंड काली लिनक्स क्या है, कैसे यूज़ करते हैं, अगर ये सब जानना है तो ऊपर दिखा गया आई बटन पर क्लिक करें, वहाँ पर आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी जो कि बिगिनर फ्रेंडली है। ओके, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कैसे एक cyber security related operating system यानी कि Nethunter को हम कैसे इंस्टॉल करें अपने एंड्रॉयड डिवाइस में विदाउट रूट। एंड रूट की सीरीज़ भी आपको बहुत जल्द देखने को मिल जाएगी, लेकिन आज हम बात करने वाले हैं रूटलेस की। तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक देखें क्योंकि पूरा डिटेल स्टेप है एंड आपको सारे कमांड, सारे वीडियोस, सारे जो ट्यूटोरियल्स हैं डिटेल डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ पर भी मिल जाएंगे। So make sure to check it out once. Okay, तो फर्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, यहाँ पर Termux ओपन करना है एंड मैंने अपने Termux का डेटा क्लियर कर रखा है। तो अभी इसको पहले क्या करना है हमें A P T hyphen get update, और ये थोड़ा टाइम लेगा, यानी कभी-कभी आपको प्रॉब्लम्स भी दे सकता है। उस टाइम पे आपको चेंज रेपो करके रिपोजिटरी चेंज करना है, then सही हो जाएगा। अभी हम अपग्रेड करते हैं। देखो अभी बोल रहा है कि न्यू पैकेजेस के लिए आपको चाहिए तेरह एम बी, तो मैं वाई कर देता हूँ यानी कि येस। तो इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है, so let's wait for it. तो ऐसा अगर आपके सामने ऑप्शन आ रहा है तो इसको क्या करना है, आपको वाई करते जाना है, यानी कि येस, जो स्टेबल पैक्स हैं वो आप इंस्टॉल करके रखना चाहते हो। तो मैं वाई करते जाता हूँ। ओके, फाइनली ये स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका है जहाँ पर अपग्रेड एंड अपडेट हो रहा था। तो अब नेक्स्ट क्या करना है, उससे पहले ध्यान रखना आपका जो डेटा है वो कम से कम तीन जी बी चाहिए एंड आप, आपका जो स्टोरेज है वो भी आपको यहाँ पर चाहिए तीन जी बी तक। ये दोनों अगर आपके पास हैं तभी आप आगे बढ़ें, नहीं तो ऐसा मत कहना कि यार वीडियो के स्टार्टिंग में नहीं बताया आप डेटा खाली हो गया। सो, इसलिए मैं पहले ही बता देता हूँ तीन जी बी डेटा और तीन जी बी आपके पास स्टोरेज चाहिए, तीन जी बी से ज़्यादा शायद स्टोरेज चाहिए। तो अभी वो सब करने के बाद आपको फर्स्ट क्या करना है, A P T install W get. तो ये लगभग एक एम बी के अंदर है, तो ये बहुत ही जल्द इंस्टॉल भी हो जाएगा और डाउनलोड भी। देखो अभी क्या करना है, मैं डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी वेबसाइट का पोस्ट यानी पोस्ट का लिंक दूंगा वेबसाइट की, वहाँ पर जाके step by step tutorial follow कर सकते हो, या तो वीडियो में जो है वो देख के टाइप कर सकते हो अगर आप कर सकते हो तो, या आप वेबसाइट से भी सिंपली कॉपी पेस्ट कर लेना। तो अभी मैं एंटर करता हूँ, तो यहाँ पर देखो थोड़ा टाइम लेगा ये। ओके, यहाँ पर आ चुका है। अब मैं एल एस करता हूँ और ये जो दिख रही है फाइल, इसको आपको क्या करना है, ग्रीन कलर में बदलना है। तो उसके लिए C H mode plus X, उसके बाद ये जो नेम है इसको मैं कॉपी पेस्ट करता हूँ, कंट्रोल ऑल्ट we.
उसके बाद एंटर और एल एस। अभी इसको एग्जीक्यूट करने के लिए फिर से नेम कॉपी कर लेते हैं, dot forward slash control alt V, उसके बाद एंटर। तो देखो अभी मेरे सामने ऑप्शंस आ रहे हैं। मेरा जो आर्किटेक्चर है शायद वो आर्म से रिलेटेड है। तो देखो आर्म 64 के लिए फुल है, मिनिमल है और नैनो। नैनो का मतलब होता है बहुत छोटा पैकेज, मिनिमल का होता है इन बिटवीन, और फुल का होता है जो बहुत बड़ा पैकेज होता है। तो देखो अभी आपके पास अगर स्टोरेज कम है, डेटा कम है, आपको वी एन सी वीवर से उतना फ़र्क नहीं पड़ता, बस एक फील लेनी है Nethunter या काली लिनक्स की, तो आप मिनिमल या नैनो को ट्राई कर सकते हो। अगर फुल वाला ट्राई करना है तो आपके पास दो जी बी डेटा चाहिए ही चाहिए। सो इसलिए मैं इस वीडियो में फुल वाले को ट्राई नहीं कर रहा हूँ, बट अगर आप लोग रिक्वेस्ट करोगे यानी कि डिमांड करोगे कि मुझे फुल वाला चेक करवाना है तो मैं नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करूँगा, बट फिलहाल इस वीडियो में मैं ट्राई करूँगा सेकेंड ऑप्शन। तो सेकेंड एग्जीक्यूट करते हैं, सेकेंड यानी कि टू टाइप करने के बाद एंटर करते हैं। तो ये देखो यहाँ पर ही शायद इंस्टॉलेशन होना शुरू हो चुका है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा पॉज लेता हूँ क्योंकि मैं ज़्यादा यहाँ पर इसको एग्जीक्यूट होते देते रहूँगा तो बहुत टाइम जाएगा। सो, मुझे लगता है कि थोड़ा पॉज लेना ठीक रहेगा। एंड अभी देखो ये प्रोसेस होने में लगभग पाँच दस मिनट भी लग सकते हैं। और यहाँ पर ये फिर से अपडेट और अपग्रेड पूछता ही जा रहा है, तो एग्जीक्यूट करते जाते हैं। एंड ध्यान रखें मेरा जो एंड्रॉयड है ये रूटेड है। एंड देख सकते हो one thirty six M B का है मिनिमल पैकेज, तो ज़्यादा कुछ डेटा की शायद ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Okay, finally root F S verify हो चुका है एंड उसके बाद एक्सट्रैक्टिंग रूट एफ एस वो भी कंप्लीट हो चुका है। अभी यहाँ पर दिखा रहा है deleted download, sorry delete downloaded root F S file. तो मैं क्या करता हूँ, वाई कर देता हूँ यानी कि येस, क्योंकि स्टोरेज बच जाएगा एंड मुझे उससे कोई काम भी नहीं है। अगर कोई इश्यू नहीं आता है तो कोई काम भी नहीं है, उससे मैं कर देता हूँ वाई, यानी कि मैं करवा देता हूँ उसको डिलीट। अभी देखो कॉन्फ़िगरिंग सिस्टम ओके फाइनली आ चुका है। अब यहाँ पर ये जो दिख रहा है आपको स्क्रीन पे, ये सारे जो है ना इसके कमांड्स हैं, जैसे कि Nethunter को स्टार्ट करना या केक्स को स्टार्ट करना या Nethunter को रूटेड यूज़र की तरह एग्जीक्यूट करना, ये सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है। अभी मैं क्या करता हूँ, Nethunter को एक बार रूटेड यूज़र की तरह एग्जीक्यूट करके दिखा देता हूँ, एन एच हाइफन are यानी कि रूट। ओके देखो अभी ये दिखा रहा है कि मैं रूटेड यूज़र हूँ। ओके, who am आई का मतलब है कि अभी जो यूज़र है वो कौन है, तो दिखा रहा है रूट यूज़र है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इससे एग्जिट होता हूँ और यहाँ पर मैं बस एन एच लिखता हूँ। देखो ये जो है नॉन रूटेड यूज़र है, who am आई देख सकते हो काली। तो अभी यहाँ पर देख सकते हो ये तो आ गया। अब नेक्स्ट अगर आपको वी एन सी वीवर के अंदर इसको यूज़ करना है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस यूज़ करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल आपको सूडो यूज़र बन जाना है। तो सूडो नैनो, उसके बाद में जो कमांड डाल रहा हूँ उसको एज it is डालना है, ई टी सी। हम यहाँ पर डी एन एस चेंज करेंगे सो that कि हम अपडेट कर पाएँ।
ओके, देखो अभी ये बता रहा है कि सूडो यहाँ पर सपोर्ट नहीं कर रहा है, इसलिए आपको क्या करना है, एग्जिट करना है। उसके बाद एन एच हाइफन आर और यहाँ पर आने के बाद ओके, तो अभी क्या करते हैं, nano E T C resolve dot C O N F, यानी कि configuration file, resolve configuration file, तो डज नॉट एग्जिस्ट। ओके, मैंने जो डाला एग्जैक्ट कमांड आपको भी डालना है। उसके बाद सिंपली यहाँ पर देखो अभी ये लोकल मशीन को टारगेट कर रहा है। हमें क्या करना है, गूगल का डी एन एस यूज़ करना है एट एट फोर टाइम्स, उसके बाद कंट्रोल प्लस एक्स, उसके बाद वाई, उसके बाद एंटर। अभी क्या करते हैं, क्लियर कर देते हैं। ओके, अब ध्यान से सुनना, अभी क्या करना है, फर्स्ट ए पी टी अपडेट। अभी ये थोड़ा फेच करेगा रिपोजिटरीज़ को एंड सारे मिरर्स को चेक करेगा। अगर कोई मिरर अवेलेबल है डाउनलोड के लिए तो सारे यहाँ पर इंस्टॉलेशंस एंड डाउनलोड ये करता जाएगा। जैसे कि देख सकते हो अभी यहाँ पर ये चेक कर रहा है एंड शायद इसको मिल गया वर्किंग रिपोजिटरी, तो अभी ये डाउनलोड कर रहा है। ओके, अब इसके बाद मैं नेक्स्ट करता हूँ अपग्रेड। अपग्रेड में भी ये थोड़ा टाइम ले सकता है बिकॉज जो पैकेजेस हैं उनको सर्वर से लाना, फिर उनको यहाँ पर इंस्टॉल करना। जैसे कि देख सकते हो अभी सात एम बी मांग रहा है, तो मैं एस कर देता हूँ, यानी कि वाई टाइप करने के बाद आपको एंटर पे क्लिक करना है, फिर ये अपने आप होता जाएगा। ओके, जैसे ही ये प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट होता है आपके सामने दो ऑप्शंस आते हैं। Do you want to change the G I D of user A P T. तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एस कर देता हूँ। तो अभी यहाँ पर ये थोड़े चेंजेस हो रहे हैं, यानी कि जो जो प्रोसेस हो रहे हैं बैकएंड में वो कंप्लीट हो जाने देते हैं। मैं थोड़ा पॉज कर लेता हूँ। ओके, नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपको पूछ रहा है कि एस एस एच सर्वर आप लोकल रखना चाहोगे या करेंट मेंटेनेंस वर्जन। तो देखो यहाँ पर मैं फर्स्ट वन ऑप्शन चूज़ करता हूँ, उसके बाद एंटर, और यहाँ पर ये इंस्टॉल होता जाएगा new version. Okay guys, finally update तो हो चुका है और हम अपग्रेड भी कर चुके हैं। तो अभी नेक्स्ट क्या करना है, ओके, यहाँ पर देखो अगर आप यहाँ पर एक्सप्लोर करना चाहते हो Nethunter को, तो जैसे कि आप Termux या लिनक्स को करते हो तो एग्जैक्टली आप एल एस कमांड या C D command, P W D ऐसे कमांड्स डाल के ईजिली एक्सप्लोर कर सकते हो। अगर वो आ, नहीं करना या सिंपली आपको like A P T install lolcat या जैसे कि होता है अलग अलग पैकेजेस को आप इजीली यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हो। जैसे कि देख सकते हो नैनो, इसमें ना बाय डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल्ड आता है एंड आप चाहो तो लिनक्स को ऐसे एक्सप्लोर कर सकते हो। एंड यहाँ पर मैं अगर पी डब्ल्यू डी पी डब्ल्यू डी लिखूंगा, सी डी लिखने के बाद डबल डॉट्स यानी कि रूट डायरेक्टरी में जाऊंगा। तो ऐसे जो है ना आप लिनक्स के जितने भी आप कमांड लाइंस आपको याद हैं सब यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। एंड ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस की बात रही तो यहाँ पर हम एक्सप्लोर करेंगे उसे धीरे धीरे, लेकिन हम पहले समझते जाते हैं कि ये कैसे हम कमांड लाइन इंटरफेस को अच्छे खासे एक्सप्लोर कर पाएँ nethunter के अंदर। ओके गाइज, ये था कि कैसे आप लोग nethunter को अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते हो। एंड इसमें ऑलमोस्ट पैकेजेस आपको देखने को मिल जाएंगे एंड इवन इसके अंदर सुपर यूज़र यानी कि सूडो परमिशन भी मिल जाएंगे आपको। तो लिटरली आप ट्राई कर सकते हो। मेरा जो एंड्रॉयड डिवाइस है ये तो फिलहाल रूटेड है, अगर आपके पास नॉन रूटेड है तो उसमें भी ये ईजिली चल जाएगा विदाउट एनी इशूज़। तो make sure to check it out. And आपको कुछ डाउट्स हैं तो please let me know in comment section. And यहाँ पर अगर हम बात करें कि इसका ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस कैसे करें यानी कि कैसे यूज़ करें, आ, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि उसमें थोड़े प्रॉब्लम्स आ जाते हैं कभी-कभी अलग-अलग एंड्रॉयड डिवाइसेस में। तो मैं वो भी चेक करके आपके जितने भी डिवाइसेस हैं उनका मैं ट्राई करूंगा कि हर एंड्रॉयड डिवाइस का सॉल्व हो। तो बस आज के लिए बस इतना ही था कि कैसे आप लोग सी एल आई यानी कि कमांड लाइन इंटरफेस यूज़ करके nethunter या काली लिनक्स यानी कि सिमिलैरिटीज़ हैं तो इनको कैसे यूज़ कर सकते हो। आई होप कि सब कुछ समझ आ गया होगा।
सो गाइस, अगर आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करते तो ज़रूर फॉलो कर लें फॉर डेली अपडेट्स। एंड साथ ही साथ में अगर आप एक ट्विटर यूज़र हैं तो वहाँ पर भी हमें आप फॉलो कर सकते हो। एंड यहाँ पर हमारे टेलीग्राम Channels हैं एंड ग्रुप्स हैं, वहाँ पे ज़रूर ज्वाइन कर लेना। एंड अगर आप एक फेसबुक यूज़र हो, आपको Facebook groups and Facebook page चाहिए तो वो भी अवेलेबल है। एंड व्हाट्सएप ग्रुप्स में तो डेली कन्वर्सेशंस होती रहती हैं, so make sure to join. And यहाँ पर हमारे व्हाट्सएप Channels भी हैं जहाँ डेली अपडेट्स मिलते रहेंगे, तो उनके भी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। एंड टेलीग्राम ग्रुप्स हैं जो कि बहुत ही एक्टिव हैं, so check it out once. And Facebook group में भी आपको डेली अपडेट्स एंड डिस्कशंस देखने को मिल जाएंगी। हमारा यूट्यूब चैनल तो आप लोगों को पता ही होगा, तो make sure to subscribe it. And साथ ही साथ में हमारे कुछ कोर्सेस एंड बुक्स हैं जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आपको हमारे प्रीमियम मेंबरशिप्स चाहिए तो आप वो भी इजीली ज्वाइन कर सकते हो।